Welcome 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 and welcome to your channel GK FACTS Current में। गाइस आज डेट है 26 नवंबर और जानेंगे आज 26 नवंबर से डेली मॉर्निंग वाली वोकेब। ये वोकेब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for all competitive examination. And अगर आप इंग्लिश सीख रहे हैं तो उसके लिए भी आपको वोकेब की ज़रूरत पड़ेगी। वोकेब मैंडेटरी है पढ़ना, ध्यान रखना इस बात को। और इसका जो पीडीएफ का लिंक है वो आपको डेली की तरह जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ से जाकर इसको सबसे पहले डाउनलोड ही कर लेना ताकि आपके स्टोरेज में हो सेव हो जाए। और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं भाई उनको चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ज़रूरी है, क्योंकि डेली की नोटिफिकेशन फिर कैसे पता लगे कि वो कैब का नोटिफिकेशन आ गया है या करंट अफेयर का नोटिफिकेशन आ गया या शॉर्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आ गया या फ्राइडे कल जो मतलब कि कैलाश पर्वत के बारे में बताया गया है उसका नोटिफिकेशन आ गया। सो नोटिफिकेशन के लिए ही आपको सब्सक्राइब करना है और साथ ही इसको दबा के शेयर करना है, ठीक है। सो अब चलिए देखिए, फनी क्लास बिल्कुल बनाएंगे और बिल्कुल ध्यान से पढ़ेंगे और साथ ही जो है बिल्कुल ऐसा करें कि पूरी की पूरी मतलब कि दिमाग में बैठ जाए बातें। चलिए फर्स्ट वन है damn it, damn it, damn it. दो तीन बार मैं रिपीट हर वर्ड को करता चलूँगा ताकि कम से कम दो तीन में से एक बार तो आपके दिमाग में घुसेगा। So damn it parts of speech इसका वर्ब है और मीनिंग है पद त्याग करना। पद त्याग करना भाई ये जो जितनी भी पोस्ट है, पद को पोस्ट कहेंगे, बहुत ही मुश्किल से मिलती है और उसका त्याग करना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। हर एक सभी को अपनी अपनी कुर्सी प्यारी है, चाहे वो हमारे पीएम की हो या हमारे सीएम की हो या फिर हमारे गवर्नर की हो। अब इसका मीनिंग देख लेते हैं डैमिट का। ये तो मैंने समझा आपको हिंदी मीनिंग पद पद त्याग करने का। अब डैमिट का जो इंग्लिश मीनिंग है वो है to resign a job, public office etcetera. कोशिश करेंगे इंग्लिश टू इंग्लिश पढ़ने की, हिंदू टू हिंदी टू हिंदी पढ़ने की। To resign a job, public office etcetera, समझ गए। रिज़ाइन कर रहे हैं, कहाँ से कर रहे हैं, जो हमारी जॉब है पब्लिक ऑफिस है वहाँ से रिज़ाइन कर रहे हैं। इंग्लिश को इंग्लिश में समझाऊंगा मैं आज से, ठीक है। हिंदी कमी ही से ही उसको मैं यूज़ करूँगा, ये बात आप ध्यान रखना, जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ। एग्जाम्पल डैमिट को यूज़ कैसे किया गया है देखिए, he was obliged to damn it when one of his own aides, aides मतलब होता है स्वयंसेवक, aides was implicated in a financial scandal. जो उसका एड्स था, स्वयंसेवक था, उसको इम्प्लीकेटेड किया गया किसमें, फाइनेंशियल स्कैंडल में इम्प्लीकेटेड किया गया। उसके स्वयंसेवक को फाइनेंशियल स्कैंडल में इम्प्लीकेटेड किया गया और जिसका जो मतलब कि परिणाम हुआ उसको ही was oblige to demit. Demit का मतलब मैंने आपको बताया to resign a job public office, उसको पब्लिक ऑफिस से रिजाइन करा दिया, करने के लिए बाध्य किया गया। ठीक है, क्लियर है। सिंपली इसको बिल्कुल डीपली याद रखना और देखिए दो तीन बार पढ़ोगे तो वो कैप जरूर याद हो जाएगी। मैं बिल्कुल इसको प्योरली और ऑनेस्टली कह रहा हूँ। नेक्स्ट हमने पढ़ा है डैमिट। हमने क्या पढ़ा है? हमने पढ़ा D E M I T demit, जिसका मीनिंग था to resign a job public office etcetera. अब ये भी पढ़ना जरूरी है कि डेमिट के साथ साथ कौन सा ऐसा वर्ड है जो डेमिट के साथ उसको, अ, मतलब कि जुड़ा हुआ है, उसका रिश्तेदार है, सगा संबंधी है, सगे की बात हो रही है यहाँ पे। Abdicate and hand over. Abdicate का मतलब होता है त्याग करना और हैंड ओवर का मतलब होता है सौंप देना। बात एक है, मेरे पास एक चेयर है जहाँ जिसका मैं मालिक हूँ, मतलब कि मुझे एक पोस्ट मिला हुआ किसी भी पद का एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है, और अब मुझे अब उसको छोड़ना है तो मैं उसको हैंड ओवर सरकार या फिर किसी, मैं अगर गवर्नमेंट के अंडर काम करता हूँ किसी और को सौंपवा देगी मेरे से, ये होगा। एंटरम से persevere and hold on. Persevere का मतलब होता है दृढ़ करो, एक संकल्प आज उठाओ कि वो कैब रोज देखना और इसको रोज ही शेयर करना है। होल्ड ऑन, रुको। होल्ड ऑन का मतलब होता है रुको। सो ये फर्स्ट वन डैमेट आपको याद हो गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं whimsy, whimsy, whimsy. Parts of speech इसका नाउन है और मीनिंग है सनकीपन। क्या है मीनिंग? सनकीपन, मतलब कि उसके लिए खिलवाड़। मीनिंग, इंग्लिश मीनिंग देखिए, unusual funny and pleasant ideas और क्वालिटी। जो मतलब कि आइडियाज़ और क्वालिटीज़ है, प्लीजेंट का मतलब है सुखद, वो क्या है? वो फनी और अनयूजुअल है जिसका यूज़ ही नहीं किया जा सकता। मतलब कि इस तरीके के लोग हैं कि मतलब अपने आइडियाज़ दे रहे हैं और वो भी बेफुजूल आइडियाज़ हो, बस देने से मतलब हो। Example, he his speech was full of whimsy. Whimsy यहाँ पर खिलवाड़ यूज़ करेंगे, जो मतलब कि पूरी उसको स्पीच जो है वो विम्सी है। क्या है? विम्सी है, मतलब कि खिलवाड़ कर रहा है वो, अपनी स्पीच दे रहा है, जो भाषण दे रहा है, ठीक है। अब देखिए विम्सी, विम्सी और इसका जो सिनोनिम्स है वो है वेगरी। वेगरी डगमगाना। स्पीच देने जा रहे हैं, पढ़ाई बिल्कुल नहीं की, पढ़ा बिल्कुल भी नहीं उसके बारे में, तो कॉन्फिडेंस लेवल तो जीरो ही रहेगा। बोरिंग एंड सीरियस इसका एंटोनिम्स है, ये भी आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा एनविसेज। एनविसेज पहले भी पढ़ पढ़ चुके हैं और पार्ट्स ऑफ स्पीच इसका वर्ब है और मीनिंग है परिकल्पना करना।
परिकल्पना करना, परिकल्पना। फॉर एग्जाम्पल आप या मैं कोई भी अब बात करें कि, कि आपकी सिस्टर या आपका ब्रदर मतलब कि जो ग्रेजुएशन अगर वो कर रहा है अंडर ग्रेजुएशन में वो क्लियर कर लेगा, ठीक है। सो इस तरीके के एग्जाम्पल लिखिए, या फिर फ्यूचर में आप क्या करोगे, क्या फ्यूचर में आप टेस्ला खरीदोगे या क्या करोगे, मतलब कि क्या आप बन जाओगे, उसी पहले से पूर्व अनुमान लगाना, मतलब कि पहले से सोचना। इंग्लिश मीनिंग टू इमेजिन और expect something in the future. Imagine to imagine और expect something in the future, future के बारे में मतलब कि अपेक्षा करना, कुछ सोचना। Example envisage this ambitious project. Ambitious का मतलब होता है महत्वाकांक्षी बनो। Ambitious project envisage intelligent agent with wide variety of skill. Variety of skill, विभिन्न प्रकार के जो कौशल और बुद्धिमान हैं, बुद्धिमान हैं किस लिए, जो एम्बिशियस प्रोजेक्ट में उनकी परिकल्पना की गई है। समझिए, महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट के विभिन्न प्रकार के बुद्धिमान और बुद्धिमान और एजेंट, बुद्धिमान एजेंटों की परिकल्पना की गई है। एनविसेज पार्ट्स ऑफ स्पीच, इसका मैंने सब कुछ बता दिया है, मीनिंग परिकल्पना था, टू इमेजिन और expect something in the future. Synonyms foresee पूर्वानुमान, प्रेडिक्ट भविष्यवाणी करना, क्या करना, भविष्यवाणी करना। एंटोनिम्स क्लूलेस, नथिंग एल्स, कुछ नहीं, ठीक है, जिसका कुछ खबर ही नहीं है। इग्नोरेंट अनजान, इग्नोरेंट का मतलब होता है अनजान, ठीक है भाई। नेक्स्ट है lethality. Lethality parts of speech, इसका नाउन है और मीनिंग है घातकता, extremely dangerous. Example all this knives are absolutely lethal. इसको कुछ लोग जो है नीव्स पढ़ते हैं, ये जो चाकू है इसको नीव्स नहीं नाइफ्स याद रखना, नाइफ्स के इसमें कहीं दूर से दूर तक साइलेंट है, नहीं जोड़ा जाता। आर एब्सोल्युटली लीथल, जान जानलेवा चाकू डेफिनेटली है, इसमें कोई मतलब कि डाउट नहीं है। सिनोनिम्स है डिजास्टर, आपदा, डेडलाइंस, एक समय निर्धारित किया है, आखिरी। हार्मलेस, नॉट हार्म, हेल्दी, स्वस्थ, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट चलते हैं। सो नेक्स्ट है vulnerable. Vulnerable parts of speech, इसका एडजेक्टिव है, मीनिंग है जो सहज में घायल हो सके, जो सही रूप से घायल हो सके। Weak and easy to hurt physically और इमोशनली, हर्ट हो रहे हैं फिजिकली और इमोशनली और कमज़ोर और वीक आसानी से। Example she felt very vulnerable throughout her teenager age, वो अपनी किशोर अवस्था में असुरक्षित महसूस कर रही है because she was abuse as a child. कितनी बुरी बात है, she was abuse as a child, बचपन में उसके साथ दुर्व्यवहार किया गया। Therefore she she felt very vulnerable throughout her teenager age years.
ठीक है। वुलनरेबल सिनोनिम्स है डिफेंसलेस। डिफेंस का मतलब होता है सुरक्षित, डिफेंस लेस कर दिया है, यहाँ पर घटा दिया है, उस सुरक्षित को घटा दिया, लेस मतलब घटा दिया, सो असुरक्षित है, ठीक है। और है सेंसिटिव, आसानी से गुस्से में हो जाना। और एंटोनिम से सेव, सुरक्षित, ठीक है, क्लियर है। सो भाई आज की हमारी वोकेब यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ कि क्लास इन्फॉर्मेटिव रही होगी, साथ ही आपने कुछ न्यू सीखा होगा, बहुत चीज़ इंपॉर्टेंट है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। इस क्लास को शेयर करिए, दबा के लाइक करिए और जो है सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज सैटरडे, आज भी आपको क्लास मिलेगी जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के बारे में और साथ ही उसमें बाबर के बैकग्राउंड के बारे में डिस्कस किया गया। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए till then take care, all the best, have a nice day, thank you for watching this video all of you.